के मोबाइल में यूएफएस 4.0 का सपोर्ट दिया जाएगा, जो कि जिसकी रीड और राइट की स्पीड एब्सोल्युटली अमेजिंग होगी। आप नोटिस करो अभी 4.05 प्लस MCQ और यहाँ पर जो ये दावा भी कर रहे हैं कि 4.4 तक ले जाएंगे इसको, ठीक है।
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
So hi my YouTube family, कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों मेरा नाम है Devratn Agrawal और एक बहुत अच्छी टेक न्यूज़ मैं आपके लिए इस चैनल पे लेके आया हूँ। हालांकि ये चैनल मोबाइल ट्रेनिंग से रिलेटेड है, बट यार ये भी तो मोबाइल रिपेयरिंग से रिलेटेड है ना। कल को आप अपडेट नहीं हुए, कल को आपको अपने मोबाइल की खबर ही नहीं, तो आप किस बात के टेक्नीशियन। हाँ, आपके टीचर को यही नहीं पता है कि आने वाला सीपीयू कौन सा है, आने वाला मोबाइल कौन सा है, तो वो आपका किस बात का गुरु, आपका किस बात का टीचर। तो आपके टीचर को अपडेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और चुने भी ऐसा टीचर, चुने भी ऐसा गुरु जिनको अपडेट, जिनको अपडेट नॉलेज है और जो अपडेट हो रहे हैं। सो दोस्तों ये है वर्ल्ड का फर्स्ट बेस्ट सीपीयू। अरे यार बेस्ट क्या होता है, कौन होता है? आप कहते हैं ना सर आप asiatelecom बेस्ट बोलते हो, तो क्यों बोलते हो? तो यार बेस्ट चीज़ें उसकी है ना वजह, आइए जानते हैं कि इसका बेस्ट क्यों है ये और इसकी वजह क्या है। सो, इसको सबसे पहले मैंने स्लाइडों में बना के रखा है। तो सबसे पहली वजह इसकी जो बेस्ट की है, आइए पर सबसे पहले ना ये जानते हैं कि इस सीपीयू का नाम क्या है। दोस्तों इस सीपीयू का जो नाम है ये है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 9200 और ये अब तक का सबसे मोर पावरफुल इंटेलिजेंट प्रोसेसर है। क्योंकि आपको तो पता है ना प्रोसेसर कितने अभी ह्यूमन इंटेलिजेंट हो, होते जा रहे हैं खुद ब खुद काम करने के लिए। तो दोस्तों जी इसी बेस पर एआई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस पर ये पूरा सीपीयू डिजाइन किया हुआ है। आइए इस सीपीयू की थोड़ी थोड़ी बारीकियां समझते हैं और जानते हैं कि यह क्यों है बेस्ट। दोस्तों ये बेस्ट केवल एक वजह से नहीं है, ये बेस्ट इसके बहुत सारे रीजन की वजह से है। सो, अगर मैं बात करूं क्यों है बेस्ट, तो वर्ल्ड फर्स्ट कोर्टेक्स एक्स थ्री का प्रोसेसर इसमें यूज किया गया है। कोर एक्स थ्री कोर मतलब आप सोचिए थ्री पॉइंट समथिंग गीगाहर्ट्ज की इसमें फ्रिक्वेंसी डाली गई है जो इसके कोर को रन कराएगा। आप जानते हैं ना कोर कैसे कहते हैं, कोर वही कि जैसे आप डुअल कोर, ऑक्टा कोर, जितने हाथ उतने ही ज़्यादा वर्क, उतने ही एप्लीकेशंस का यूज। तो आप देखिए world first Cortex A three X three, world first, तो आप देखिए world first Cortex X three का इसमें ऑक्टा कोर सीपीयू लगाया गया है जो अब तक के किसी भी मोबाइल में यूज नहीं किया है। सो इसलिए ये बनता है नंबर वन।
आइए इसके बात करते हैं वर्ल्ड फर्स्ट आर्म्स, आर्म्स की कंपनी के द्वारा बनाया गया इमोर्टल जीपीयू लगाया गया है, जिसको हम बोलते हैं ग्राफिक्स प्रोसेसर यूनिट, और ये लगा है जी सेवन वन फाइव। इसकी तो यार कमाली बात है, और उसको मैं थोड़ा डिफाइन भी करूंगा इस वीडियो में। और अगर हम बात करेंगे अभी हुए दो, दो वर्ल्ड फर्स्ट, चलो और गिनते हैं। अब बात करते हैं world first hardware ray tracing. अब आप बोलेंगे सर रे ट्रेसिंग क्या होता है, तो रे ट्रेसिंग टेक्नोलॉजी को समझना है ना तो वीडियो को कंटिन्यू रखना, क्योंकि वीडियो के एंड में मैं रे ट्रेसिंग टेक्नोलॉजी को बताने वाला हूं। और अगर हम बात करेंगे वर्ल्ड फर्स्ट ब्लूटूथ, अरे वाह यार, वर्ल्ड फर्स्ट ब्लूटूथ भी क्या होता है, तो आप देखिए 24 बिट्स पर चलने वाला 19.2 किलो हर्ट्ज की मेगा फ्रिक्वेंसी, 19.2 हर्ट्ज की किलो फ्रिक्वेंसी पर ये ब्लूटूथ कनेक्ट करेगा और आपको इनहेंस साउंड कनेक्टिविटी में देगा। तो अगर हम बात करें, ये भी एक वर्ल्ड फर्स्ट ब्लूटूथ आपको इसमें परफॉर्मेंस मिलने वाली है। चलो देखो कितने हो गए world first. Cortex X three core processor world first, GPU world first की ray tracing technology world first, आपका ब्लूटूथ वर्ल्ड फर्स्ट। अब बात करते हैं कनेक्टिविटी पर। सो दोस्तों ये सब 6 गीगाहर्ट्ज की कनेक्टिविटी देने वाला है, मतलब डुअल 5G बैंड के साथ चलेगा। मतलब डुअल 5G बैंड क्या होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अभी के कुछ सेट क्या होते हैं जिसमें मेन आपकी जो सिम कार्ड होता है उसमें 4G का सिम चलता है, और बात करेंगे 4G LTE जो सपोर्ट करेगा, और जो सेकंड सिम कार्ड है वो आपके 4G को थोड़ा लोअर वर्जन के बैंड में सपोर्ट करेगा। सो, अगर हम बात करें कि अगर हम जैसे जियो चलाना चाहते हैं तो हमें सिम 1 में डालना होता है, सिम 2 में जियो चलेगा नहीं। वैसे ही हम यहाँ पे बात करेंगे तो ये अपने दोनों ही सिम कार्ड में 5G सिम को सपोर्ट करेगा और सब 6 हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी तक आपको ये परफॉर्मेंस देने वाला है। अब अगर बात करें वर्ल्ड फर्स्ट, दोस्तों इसमें एक और नाम ऐड करने वाला हूं, वर्ल्ड फर्स्ट वाईफाई 7 का सपोर्ट मिलने वाला है जो अब तक किसी भी फोन में नहीं है, इसलिए वर्ल्ड first cpu है। और अगर मैं वर्ल्ड फर्स्ट की बात करूं तो दोस्तों अभी खत्म नहीं हुआ है, नहीं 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 नहीं, वीडियो बंद मत करना, क्योंकि यार ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर तुम इस फील्ड में हो ना तो तुम्हारे को ये जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है कि तुम्हारे हाथ में क्या है, आगे तुम्हारे हाथ में तुम किस चीज़ को चला रहे हो, और ये टेक्नीशियन को जानना जरूरी है कि तुम्हारे हाथ में कौन सा प्रोसेसर है जिसको तुम रिवॉल्व कर रहे हो या चेंज कर रहे हो। दोस्तों world first R G B W camera I S P, मतलब इस एआई टेक्नोलॉजी जिसको हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी कहते हैं के साथ इस कैमरे को बनाया गया है, जिसमें आप सो, सोचिए कितने मेगापिक्सल्स होंगे, सोचिए अब तक कितने देखे होंगे, 100 मेगापिक्सल्स, ना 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 ना, 200, अरे नहीं सर, 300, <laughs> नहीं नहीं नहीं, 340 340 मेगापिक्सल्स का सपोर्ट है यार, वाओ। मतलब आपका कैमरा एक एक डीएसएलआर का भी बाप का बाप होने वाला है, और जिसमें आप तीन बत्तीस फ्रंट कैमरा यूज कर सकते हैं।
करने वाले हो और
उसके साथ ये वर्ल्ड फर्स्ट अभी खत्म नहीं हुआ है सर, वर्ल्ड फर्स्ट इसमें world first L P D D R five S technology, मतलब जो रैम है, अभी आपने डी डी आर फोर देख रहे होंगे, इसमें D D R five technology है eight five three three mega hertz के साथ, राइट। और अगर मैं बात करूंगा वर्ल्ड, अभी भी वर्ल्ड फर्स्ट खत्म नहीं हुआ है यार, मैं थक गया यार, मैं वर्ल्ड फर्स्ट बोलते बोलते यार ऐसे कितना मतलब क्या दे दिया इसको। तो इसमें ना वर्ल्ड फर्स्ट पहली बार अब तक के मोबाइल में यूएफएस 4.0 का सपोर्ट दिया जाएगा, जो कि जिसकी रीड और राइट की स्पीड एब्सोल्युटली अमेजिंग होगी। आप नोटिस करो अभी 4.05 प्लस एमसीक्यू, और यहां पर जो ये दावा भी कर रहे हैं कि 4.4 तक ले जाएंगे इसको। करेंगे लिखा होगा T S M C four M M process, ये क्या होता है आइए इसको भी एक्सप्लेन करता हूं। तो टी एस एम सी का मतलब होता है ताइवान सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, और ये जो मैन्युफैक्चरिंग बेस है ये फोर एन एम, मतलब चार नैनो मीट, चार नैनो मिली, चार नैनो मिली के नाप के बराबर इसके कंपोनेंट यूज किए गए हैं। और कितने बिलियन, सिक्सटीन, वन सिक्सटी बिलियन ट्रांजिस्टर इस सीपीयू के अंदर लगाए गए हैं। यार सोचने पर ही लगता है कि क्या है ये। और अगर हम बात करेंगे दोस्तों, आइए थोड़ा सा इसके अंदर घुसते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि आपको यहाँ पर जो जीपीयू मिलने वाला है वो थ्री कोटेक, जिसको हम एक्स थ्री बोलते हैं, और ये मिलने वाला है जिसकी कैश मेमोरी, अगर कैश मेमोरी की बात करूंगा तो आपको सिक्स एम बी की कैश मेमोरी मिलने वाली है यहाँ पर। और आप देखिए जीपीयू इमोर्टल का मिलने वाला है जी सेवन वन फाइव, और जो कि इलेवन कोर के साथ होगा, जो कि एक बहुत ही मतलब आ, मतलब मैं क्या बोलूं यार, ये तो एक अद्भुत, जिसको बोलते हैं ना कि हम जब पीसी डेवलप कराते हैं तो एक गेमर पीसी भी होता है जो हमारा दो तीन लाख तक बनता है, तो ये तो गेमर मोबाइल बन गया है। और जिसमें 5K और वो भी 60 हर्ट्ज तक सपोर्ट करेगा। और डब्ल्यू क्यू एच डी जिसको कहते हैं वाइड, जिसको कहते हैं क्या वाइड, वाइड, और ये वाइड आपका क्वाइड, जिसको हम वाइड क्वाइड डिस्प्ले हम कहते हैं, जो कि रेफरेंस रेट, जिसके डिस्प्ले के रेफरेंस रेट होंगे मिनिमम 144 से मैक्सिमम जो कि आप फुल एचडी पे अगर उसको यूज करोगे सो 440 हर्ट्ज का डिस्प्ले रेट आपको मिलने वाला है। यार ये तो अद्भुत है। और अगर हम बात करेंगे यहाँ पर single camera up to 320 megapixels और ट्रिपल कैमरा 32 32 32 मेगापिक्सल्स का जिसमें हम यूज कर सकते हैं। वीडियो रिकॉर्डिंग के अगर हम इस प्रोसेसर की बात करें तो इसमें आप देखिए 8K का आप यूज कर सकते हैं, 8K तक की रिकॉर्डिंग आप कर सकते हैं, वो भी 30 फ्रेम पर सेकेंड पर।
और यही आप 4K को आप रिकॉर्ड करेंगे 60 फ्रेम पर सेकेंड की स्पीड पर। दोस्तों यहाँ पे आप थोड़ा सा और नीचे देखेंगे तो here's come the MediaTek Dimensity 9000 9200। MediaTek is promoting, मतलब वो कह रहा है, वो आपसे प्रॉमिस कर रहा है, promoting the chipset the big goal as the first chipset, first chipset to use ARM's latest CPU core, ठीक है। और यहां पर वो बोल रहा है it take the performance to the top, the stream performance core is 3 gigahertz. यार कसम से मैं तो ये मोबाइल चलाने के लिए बेताब हूँ अगर ये आए तो आता है कि, बट यार ये मोबाइल सबसे पहले ना चाइना में लॉन्च होंगे, उसके बाद इंडिया में होंगे। और मैं ये भी बता देता हूँ कि ये फ्लैगशिप मोबाइल होंगे, मतलब इनकी जो रेंज होगी वो लगभग 1 लाख के बराबर या उनसे ऊपर ही रहने वाली है। और आप देखिए यहाँ पर the other auxiliary core 2.85 giga Cortex A7 and Dimensity 4 nm, मतलब जिसको हम 4 नैनो मिली, आप नोटिस करो इतने छोटे आपके डायोड डायोड छोटे से ट्रांजिस्टर यूज किए गए हैं and is a build on Taiwan semiconductor manufacturing manufacturing technique. चलो नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर कि मॉडम की बात करें तो इसका मॉडम में अगर हम डाउनलोडिंग की बात करें, अपलोडिंग की बात करें तो क्या मिलने वाली है, 7.9 गीगा पर आपको यहाँ पर गीगा पर सेकेंड मिलेगा और अपलोडिंग स्पीड यहाँ पे आपको मिलेगी 2.5 गीगा पर सेकेंड। और सेलुलर टेक्नोलॉजी जैसे कि मैंने आपको बताया 6 गीगा हर्ट्ज के आपको बैंड मिलेंगे, जिसमें मल्टी मोड बैंड आपको 5G तक मिलेगा। और अगर मैं बात करूं डुअल, यहाँ पे देखिए डुअल सिम एक्टिव बैंड रहेंगे, आप डुअल बैंड में 5G और 4G को साइमल्टेनियसली एक साथ यूज कर सकते हैं। और अगर उसके साथ में बात किया जाए इसके साथ तो दोस्तों नेक्स्ट लेवल पे अब देखिए ये क्या होता है, अब इसको थोड़ा ध्यान से देखिए, ये है आरटीएक्स टेक्नोलॉजी जिसको हम रे ट्रेसिंग टेक्नोलॉजी कहते हैं। आप दोनों फोटो को गौर से देखिए, इस फोटो में ना आपको यहाँ पर शैडो दिखाई दे रही है और इस फोटो में शैडो दिखाई नहीं दे रही है। सो यही है जो गेमिंग एक्सपीरियंस को एनहेंस करेगी और एक गेमर को वो दिखाएगी जो वो देखना चाहता है, राइट। इस ये टेक्नोलॉजी अभी पीसी में है और यही टेक्नोलॉजी अभी PS5, PS4 जैसे मॉड्यूल में आती है, Xbox। बट अगर मैं बात करूं आपके फ़ोन में भी ये इंपॉर्टेंट है कि गेम के अंदर ये टेक्नोलॉजी एनेबल होनी चाहिए तो ही ये काम करेगा। और दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है कि हार्डवेयर इतना तगड़ा है ना तो सॉफ्टवेयर भी तगड़ा होना बहुत ज़रूरी है। अभी ओएस पर काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि हार्डवेयर तो इतना बूम है पर सॉफ्टवेयर अगर मान लीजिए तगड़ा नहीं हुआ तो बहुत सारी कंप्लेन भी आ सकती है सीपीयू को लेके। पर आ, बहुत सारी चीज़ें भी मैं आपको बता दूं, क्या ये सीपीयू ये सारी टेक्नोलॉजी एक ही फ़ोन में देने वाला है? हो सकता है नहीं। हो सकता है कि कुछ कंपनी जैसे वीवो, ओप्पो या जो भी शाओमी, ये कंपनियां अगर ये मोबाइल ये सीपीयू को एक्वायर करती हैं, मतलब वो उनको ये लेती है, तो हो सकता है कि कुछ इस सीपीयू के टेक्नोलॉजी को यूज़ करे, कुछ को हाइड रखे, क्योंकि साहब अगर सारी टेक्नोलॉजी यूज़ करेंगे तो वो एक हाई एंड प्रोसेसर बन जाएगा और काफ़ी महंगा हो जाएगा, जिसको लेना मतलब कंपनी को बेच पाना जिसके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत की बात होगी। सो, अभी फ़िलहाल हाल फिलहाल तो ये सारे अपडेट आए सीपीयू को लेके। सो, कैसा लगा ये वीडियो मुझे बताएगा ज़रूर। और दोस्तों ये जो सीपीयू है और ये अब तक का वर्ल्ड का सबसे बेस्ट सीपीयू है, इस बात को तो आप लोग मान ही चुके होंगे, क्योंकि इतने सारे चीज़ें एक नहीं बहुत सारी चीज़ें हैं बेस्ट। तो कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर बताएगा, और क्या आप भी इस सीपीयू के मोबाइल को यूज़ करना चाहते हैं मुझे कमेंट करके बताइए। Thank you, thank you very much ये वीडियो देखने के लिए। और ऐसे ही कुछ नए वीडियो और टेक से रिलेटेड, आपके मोबाइल से रिलेटेड, सीपीयू से रिलेटेड कुछ वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। Thank you very much.
से थर्मिस्टर अभी तक कोई यूट्यूब में नहीं बताया होगा।
क्या नाम है आपका?
संतोष।
अभी आप क्या करने वाले हैं?
उसका सीपीयू निकल रहा हूँ।
कौन सा फ़ोन है ये?
M I Y Y one.
Y one है ये। जी। तो अभी आप इसका सीपीयू निकालने वाले हैं।
सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट। Thank you दोस्तों।